अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे शेयर करूंगी chicken wings बनाने की रेसिपी जो हम बनाएंगे एयर फ्रायर में, और ये बहुत सिंपल इजी बन के तैयार होती है। बिल्कुल घर के बेसिक मसाले के साथ हम इसे बनाएंगे जो कि सबके घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस इजी और सिंपल सी रेसिपी को। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशंस को क्लिक करें जिससे मेरे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा, और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chicken wings बनाने की रेसिपी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे chicken wings ले लेंगे जो कि है 750 ग्राम्स। तो इसे मैंने धोकर अच्छे से वॉश कर लिया था, फिर उसके बाद हम इसे अच्छे से ड्रेन कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 2 टीस्पून नमक, 2 tsp chilly flakes डाल लेंगे, 2 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल लेंगे, साथ में डालेंगे 2 टीस्पून लहसुन पाउडर जो कि है garlic powder, साथ में डालेंगे vinegar 1 टेबलस्पून भरकर और 1 टेबलस्पून olive oil या फिर आप कोई भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे और फिर इसे मैरिनेट होने रख देंगे आधे घंटे के लिए, या फिर आप इसे इंस्टेंट भी बना सकते हैं, या फिर आप इसे ओवरनाइट के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, जैसे ही आपको पसंद हो। तो अब हम यहाँ पे एक एयर फ्रायर ले लेंगे और उसमें हम सब chicken wings रख लेंगे हमारे। तो इन सब पीसेस को हम अच्छी तरह से रख देंगे और 365 फ़ारेनहाइट्स पे इसे एयर फ्राई होने रख देंगे 30 मिनट्स के लिए। तो जब 15 मिनट हो जाए तो आप इसे निकाल कर इसे फ्लिप कर लें। सब पीसेस को अच्छी तरह से फ्लिप कर देंगे। फिर उसके बाद हम इसे और 15 मिनट के लिए होने रख देंगे। तो ये देखिए, ये पूरी तरीके से तैयार है और ये रेडी है। और अब हम एक पैन ले लेंगे, उसमें ले लेंगे butter 2 टेबलस्पून के करीब। साथ में हम डालेंगे क्रश किया हुआ गार्लिक। तो ये मैंने 4 से 5 क्लोव्स ऑफ गार्लिक लिए हैं जिसे मैंने अच्छे से क्रश कर लिया था, और इसे हम सौटे कर लेंगे। और गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो रखेंगे इस पॉइंट पे। और अब हम डालेंगे 2 टेबलस्पून paprika powder, जिससे कि इसमें फ्लेवर और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। साथ में जाएगा 1 tbsp honey, और इसे भी हम सौटे कर लेंगे अच्छे से। तो इसे मैंने 20 टू 30 सेकेंड्स के लिए चला लिया है। तो ये देखिए, इसमें कलर कितना बढ़िया आया है। और अब हम इसमें डालेंगे हमारे चिकन के विंग्स और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे।
साथ में डालेंगे butter. Butter डाल के हम इसे और सौटे कर लेंगे। Butter से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और अब मैं थोड़ा सा और butter ऐड कर रही हूँ इसमें और फिर से हम इसे सौटे कर लेंगे। तो जितना ही इसमें butter होगा टेस्ट उतना ही बढ़िया आएगा। तो ये देखिए ये तैयार है और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो इसे हम सर्व करेंगे कुछ Seesame seeds डालकर, यानी कि तिल के सीड्स डालकर। आप इसे स्टार्टर के तौर पे बना सकते हैं और ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आती है और I am sure ये आपके घर वालों को भी बहुत पसंद आने वाले हैं। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसमें Ingredients और मेजरमेंट्स सब इन्फॉर्मेशन दिए हैं और मैंने अपना INSTAGRAM और FACEBOOK PAGE का लिंक भी शेयर किया है। आप चाहे तो मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।